Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम फिर से ड्रम स्टिक की एक रेसिपी बनाएंगे। ड्रम स्टिक जिसे मोरिंगा कहते हैं, सहजन की फली कहते हैं और गुजराती में सरगवो भी बोलते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सरगवा soup, जो बहुत ही हेल्दी है और tasty भी है। नॉर्मली कोई भी soup हम lunch या तो डिनर से पहले पीते हैं, लेकिन ये soup ऐसा है कि आप दिन में कभी भी पी सकते हो। स्पेशली इसे मॉर्निंग में पीना ज़्यादा फायदेमंद है। सरगवा की कोई भी डिश खाने में बहुत ही हेल्दी है और tasty तो है ही। सरगवा के soup के अलावा आप इसकी सब्जी भी बना सकते हो। इसके आगे सरगवा की सब्जी का वीडियो भी मैंने शेयर किया हुआ है। उसी वीडियो में सरगवा की पूरी जानकारी और उसके हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में भी मैंने बताया है। आप उस वीडियो को देख के सारी डिटेल्स ले सकते हो। वीडियो लिंक इसी वीडियो के लास्ट में आई बटन पर दी हुई है। लिंक ओपन करके आप सरगवा सब्जी की रेसिपी देख सकते हो और इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी जान सकते हो। तो चलिए बनाते हैं बहुत ही हेल्दी और बहुत ही tasty drumstick soup यानी कि Saragva soup. Soup बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पाँच से छः ड्रम स्टिक्स ली है। तो इसे अच्छे से वॉश करके क्लीन कर लेना है। इसके साथ कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर एक टुकड़ा मैंने अदरक का लिया है और साथ में ब्लैक पेपर लिया है और लेमन जूस लेंगे और थोड़ा कटा हरा धनिया लेंगे। आप धनिया को अवॉइड भी कर सकते हो, लेकिन डालेंगे तो इसका कलर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा।
तो soup बनाने के लिए सबसे पहले हमें ये ड्रम स्टिक को कट करना है। तो आगे का ये थोड़ा पार्ट कट करके हम इसके लगभग एक इंच जितने छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे और इसके टुकड़े करते टाइम जितनी स्किन निकाल सको उतनी हम निकालते जाएंगे। तो इस तरह हम इसके छोटे छोटे टुकड़े करते जाएंगे और इसकी स्किन निकालते जाएंगे। इसके हमें इससे ज़्यादा बड़े टुकड़े नहीं करने हैं। तो मैंने एक सिंग के छोटे टुकड़े कर दिए हैं, तो बाकी के सिंग के भी हम इसी तरह से छोटे टुकड़े कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर सारे सिंग के छोटे टुकड़े कर लिए हैं और अब इसे बनाने के लिए है मेरे पास wonderchef का Soup maker. इसके अंदर आप कोई भी टाइप का soup बना सकते हैं बड़ी आसानी से और इसमें मिनिमम और मैक्सिमम लेवल भी दिया गया है। तो हमें इसके अंदर उस हिसाब से soup की क्वांटिटी को बनाना होगा। तो Soup maker के अंदर सरगवा की सिंग के सारे टुकड़े डाल देंगे और लेमन के अलावा की बाकी के चीज़ें भी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो ये सारी चीज़ें ऐड कर दी है। स्वाद अनुसार हम इसके अंदर नमक डालेंगे। और हाँ, ये soup थोड़ा पतला बनेगा। अगर आपको इसे गाढ़ा बनाना है तो आप थोड़ी लौकी इसके अंदर ऐड कर सकते हो। अब इसके अंदर हम पानी डालेंगे और इसका जो मिनिमम लेवल है उतना ही हम इसके अंदर अभी पानी डालेंगे। Soup maker का लीड बंद कर देंगे और इसको हम प्लग इन कर देंगे और मेन स्विच को ऑन कर दिया है। और ऑन करते ही इसके ऊपर के जो सारे ऑप्शन है वो हमें इस तरह से दिखाई देंगे। तो हमें अभी स्मूथ मोड पर इसको चूज़ करना है। तो ये मोड का बटन है, वहाँ से हम इसे स्मूथ के मोड पर चूज़ करके स्टार्ट का बटन ऑन कर देंगे।
तो ये soup maker हमारा स्टार्ट हो चुका है और 19 मिनट्स में ये ऑटोमेटिकली soup बनकर तैयार हो जाएगा और soup बनने के बाद soup maker ऑटोमेटिकली बंद भी हो जाएगा।
और अगर आपके पास ये soup maker नहीं है तो soup के सारे इंग्रेडिएंट्स आप प्रेशर कुक कर लो, उसके बाद ठंडा होने के बाद उसे क्रश कर लो या तो मैश कर लो और इसको छान लो, फिर से उसे थोड़ा उबाल लो, आपका soup तैयार हो जाएगा। लेकिन soup maker के अंदर आप इसे बनाओगे तो ये सारी झंझट से मुक्ति मिल जाएगी।
soup बनने के बाद बस इसे छानना ही होगा,
बाकी की सारी प्रोसीजर अपने आप ही हो जाएगी। तो ये soup maker soup बनाने के लिए बड़े काम की चीज़ है।
इस soup maker में आप कोई भी टाइप का soup बड़ी आसानी से बिना मेहनत से बना सकते हो। इसके अंदर स्मूदी बना सकते हो और इसके अंदर जूस या तो लस्सी भी बना सकते हो। और हाँ, छाछ में से मक्खन निकालने वाला बोरिंग काम भी आप इसके अंदर बड़ी आसानी से कर सकते हो। और यहाँ पे देख सकते हो बातों बातों में हमारा 19 मिनट्स कब ख़त्म हो गया वो पता ही नहीं चला। soup बनकर हमारा तैयार है। तो चलिए लीड को ओपन कर देते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बिना मेहनत बिना किसी झंझट के soup बनकर हमारा तैयार है और इसका कलर भी बड़ा प्यारा आया है। जितने भी इसके अंदर हमने इंग्रेडिएंट्स डाले थे वो सारे उबल कर अच्छी तरह से ब्लेंड हो चुके हैं। तो चलिए इसे soup स्ट्रेनर में छान लेते हैं। और ये soup अगर आप soup maker में बनाओगे तो इसके फाइबर्स बहुत ही कम निकलेंगे और इसे प्रेशर कुकर में बनाओगे तो इसके फाइबर्स ज़्यादा निकलेंगे, यानी कि वेस्टेज ज़्यादा निकलेगा। और इसके अंदर बनाना भी बहुत ही आसान है। और हाँ, इस soup maker की दूसरी खास बात ये है कि अभी तो हमने सरगवा का soup बनाया है, इसीलिए हम इसे छान रहे हैं। इसके अलावा आप दूसरा कोई भी soup बनाओ तो इसे छानने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बस soup maker में soup बन जाएगा तो उसके बाद आप सीधे बाउल में इसे सर्व कर सकते हो। और यहाँ पर soup मैंने छान लिया है और आप देख सकते हो बहुत ही कम वेस्टेज निकला है। बहुत ही मोटे और कड़क फाइबर ही इसके अंदर से निकल जाएंगे। बाकी के जो एकदम बारीक वाले हैं जिसे हम इजीली डाइजेस्ट कर पाएंगे वो soup के अंदर ही है। और दूसरी बात, ये soup दो बार बॉईल नहीं हुआ है तो इसके जो न्यूट्रिशंस वैल्यू है वो भी बरकरार है, इसीलिए ये soup बहुत ही हेल्दी बना है। soup सर्व करने के लिए तैयार है, लेकिन उसके पहले हम इसके अंदर लेमन जूस ऐड कर देंगे। तो लेमन जूस हमें एकदम लास्ट में ही ऐड करना है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। और फ्रेंड्स देख सकते हैं आप इसका कलर चेंज नहीं हुआ है, एकदम अच्छा सा ग्रीन ही रहा है, क्योंकि soup maker के अंदर ये एक ही बार बॉईल होता है, इसलिए इसका कलर, टेस्ट और फ्रेग्रेंस सब वैसा का वैसा ही रहता है। तो चलिए soup को हम सीधे बाउल में सर्व कर देते हैं। और soup के अंदर तो हमने ब्लैक पेपर ऐड किया है, लेकिन इसके ऊपर हम freshly crushed black pepper add करेंगे।
तो फ्रेंड्स तैयार है एकदम हेल्दी और tasty और एकदम इजी बनने वाला Saragva soup यानी कि drumstick soup.